बहुत खुलके एलेक्शन के बारे में बात की है और एलेक्शन के बारे में हमने ये कहा है कि सब हम दोनु जमातें जो हैं चाहते हैं कि हम इकठे लड़ सकें और सेकुलर फ्रंट जो है वो मजबूत हो जाए इस चीज के लिए दोनु जमातों को देना भी पड़ा और लेना जिसमें ये ना मैसूस हो किसी को कि एक हार गया और एक इसका फैसना ये हुआ है कि जम्मू और उदंपूर की सीट कॉंग्रस लड़ेंगी सिरिनगर की सीट मैं लड़ूंगा और फ्रेंडली कॉंटेस्ट होगा कॉंग्रस और नश्नल कन्फरेंस का अनंत्नाग में और बारा मुला में उसके साथ साथ लड़ाग की सीट भी हम लोग सोच रहे हैं कि उसमें भी कॉंटेस्ट होगा दोनों का एक friendly contest होगा, हम कोई चाहते हैं कि किसी भी तरीके से या ये जीते हैं या हम जीते हैं, कि secular parties जो हैं, वो आगे आएं मैं डारक डाक्टर फारुक अब्दल्ला साब और उमर अब्दल्ला साब का बहुत बहुत शुक्रिया दा करता हूँ कि बहुत अच्छे वातावरन में ये फैसला हुआ है और ये सोभाविक था पिछले चार पाँच साल से नेशनल लेवल पे अपोजिशन की शिरिमती सोनिया गांदी के नेतरुत में और बाद में स्टर राहुल गांदी के नेतरुत में जितने भी अपोजिशन पार्टीज की मीटिंगे हुई हैं उसमें फारुक साहब और कुमर साहब बिलकुल शामिल रहें और यूनिटी की बात करते रहें और देश के अनेक हिसों में भी कलकटा से लेकर और बैंगलोर तक या बाकी हिसों में जब भी विपक्ष की मीटिंगे हुई यूनिटी की मीटिंगे हुई तो फारुक अब्दिल्ला साहब और मुझ अब्दिल्ला साहब ने हर वकद ये प्रियास किया ये कोशिश की कि नेशनल लेवल पे जितनी भी एक सोच के लोग है सेकुलर सोच के लोग है राश की एकता और अखंड़ता में विश्वास करते है वो एक हो जाए तो उसके एक जलक का हमको आज जमू कश्मीर में नज़ने कि कई राजियों में तो बहुत सारे नेता रीजनल पार्टीज के अपने जब आल पार्टी मिटिंग होती हैं उस फोरम में बोलते हैं कि यूनिटी होनी चाहते हैं लेकिन जब उनके स्टेट की चर्चा आ जाए तो वो पीछे हड़ जाते है तो फारुक अब्दला साब और अमौन अब्दला साब जो इन्होंने दिली कहा कलकटा कहा साउथ इंडिया में चन्ने में कहा बैंगलॉर में कहा कि यूनिटी होनी चाहिए सब को give and take करना चाहिए और राश के हित में सोचना चाहिए बड़ी सोच रखनी चाहिए छोटी-छोटी सोच हम रखेंगे तो कभी आगे ओपर नहीं उठवाएंगे और वही इन्होंने भी इस मिटिंग में दौनों ने अमर साब यहां मौजूद नहीं है लेकिन उनके आपस में जो पहले मिटिंग हुई थी पार्टी में और उनकी तरफ से भी एक जो इनका निरने था वो इसमें शामिल है मैं इनको बढ़ाई देता हूँ अपनी पार्टी की तरफ से अपने साथियों की तरफ से कि यह बहुती अच्छे नियने हुआ इस से बहतर कोई फैसला हो नहीं सकता था कि लिव एंड लेट लिव जमू में अगर यह खड़े करते थे आदमी तो यहां भी हमारा एक एक डेड़ेड लाख वोट इनसी का कड़ जाता तो बीजेपी का फाइदा हो जाता किश्मीर में भी अगर हम बिलकुल अलग अलग लड़ते तो वहां ट्रांसफर करना वोट बड़ा मुश्किल हो जाता है तो वहां हमारी दूसरी पार्टियों से लड़ाई है तो हम दोनों की अगर वहां दो सीटों पे जहां अतनाग में हमारा भी कुछ MLA हैं, बारा मौला साइड में भी हमारे कुछ MLA हैं, वहां अपना टर्फ भी सभाल पाएंगे, अपने वोटर्स को भी सभाल पाएंगे और वहां प्रियास होगा, कि हम वहां दोनों जगह इस तर पर उतना वार नहीं करेंगे मारने का जीत जाते हैं आप जीत जाते हैं हम जीत जाते हैं एक ही बात है नेशनल की टीम पे तो वो एक ही जगा लेना है क्योंकि नेशनल लेवल पे नेशनल कांफरस और कांगर्स पार्टी की एक ही सोच है और वो आज से नहीं है वो आजादी स पहले नहरू जी के जमाने में गांदी जी के जमाने में शेख अधिक रही है ठीक है राजनीती में कभी ठंडा गरम होता है लेकिन जब भी कोई नेशनल इशू होता है तो हम दोनों पार्टिया हमेशा दुनिया को दिखे हैं कि हम एक दफा एकठे खड़े हुए हैं मैं और वहां भी हम सब लोग कंपेंड करेंगे चाहे हम अनतनाग और बारामुला में जितने भी हम कॉंग्रस के लीडर है मुझे को मिला कर अगर हम अपनी अपनी पार्टी के कंपेंड करेंगे लेकिन हम सब मिलकर विकास ओनी जी से लेकर मुझे से लेकर और हमारे PCC प्रेज ते बिच में बलंस करते रहते हैं. बजर्ग का काम यही होता है, कि जो स्त्रेट में, गल्ती से बुजर्गesseं निकल यह. तो उसमें हमेशा है यह बाती है. हमेशा बालस करते आए हैं, कभी कभी अपनी पार्टी को भी कास्ट आफ पार्टी जो स्टेट के हित में बात होती और नेशन की नेशन के हित में स्टेट के हित नेशन का हित स्टेट का हित हमारा नेशन के हित से जुड़ा है अलग नहीं है तो उसके नहीं में खास्तोर से आपका अभार प्रकेट करता ह आप से सवाल भी लेंगे, मगर मैं साथ साथ ये भी कहना चाहता हूँ, ये तश्रीव लाएं हैं, उम्मीद यही करूँगा, जिस तरह हमने कोशिश की है, कि वतन को सेक्लो रखने के लिए, हम कुर्बानी देने के लिए तैयार है, मगर मैं इसे ये भी अप्रील करूँगा, कि बाकी जगों में भी वतन में, वतन के लिए, इन्हें भी भरपूर कोशिश करनी चाहिए, अंडरस्टैंडिंग की दूसरी जमातों से, कि एक वतन जो हमारा है, ये मजबूत रहे, सेक्लर रहे, और सब के लिए बराबर रहे, उस उसमें तो हम सब बचन बंद है, क Uni के देश को इस वक sotto है बाहर से, फाकिस्तान से, बाकी दूसरी देशों से, हम क्श्मिर में जो spatिरे में बार्डर पर बैठते हैं, जमों वाले और कश्मिर वाले और लडाक वाले, तो हम असली तो सबसे पहले अगर कहीं नुकसान होता है तो यहां के लोगों को होता है जान, माल, मौशी का नुकसान होता है तो पाकिस्तान और हिंदुस्तान के बीच में शांती हो तो सबसे पहला फाइदा जमुकश्मीर के लोगों का अपने देश के हित के लिए हम सब खड़े हैं देश के साथ मुलक के साथ जिसका जमों किश्मीरी का टूट अंग है उसमें कोई हिसा हूँ तेहिं साथ साथ आपने ये कहा कि जो सेकुलर ताक्ते हैं उनको मजबूत करना है कि उनकी कुमिनल ताक्ते हैं से पाकिस्तान मजबूत होता है चाइना मजबूत होता है हमारे दुश्मन मजबूत होते हैं देश कमजूर होता है तो इसलिए जमों के लिए भी जरूरी है कि ये अलेक्शन्स धरम के नाम पे नहीं होने चाहिए ये कश्मीर के लिए जो भी सेकुलर ताक्ते हैं और सेकुलर इजम में हिंदुस्तान का भला है कॉमिनल इजम से देश का भला नहीं है कॉमिनल हिंदुस्तान किसी भी दुश्मन मुलक का मकाबला नहीं कर सकता है सेकुलर देश ही किसी भी देश का मकाबला कर सकता है क्योंकि हमारे देश की इस तरह से आबादी है जहां हिंदो, मुस्लिम, सिक, इसाई, बोध, जैन रहते हैं, वो सब युनाइटिड होंगे, तो हम पूरी दुनिया का मकाबला कर सकते हैं, लेकिन अगर हम डिवाइड हूं, धरम के नाम पर, जात के नाम पर, तो फिर तो कोई भी कमजोर मुलक भी हमारे मुलक की इस डिस य लाँ आम पर, युनिटी के नाम पर, मुलक को एक रहने के नाम पर, तो हमोग मिलकर रियास करेंगे और आपका रूल तो हमेशा रहा है, कै आप तो खाली रीजनल पार्टी होकर भी आप नेशनल रूल अदा करते हैं, बलके दबा के करते हैं, और वो आ अा लौ से दूआ क अगे चलके असम्मेल एलेक्शन में लगता है कि इस तरह से अलाइज नहीं हो पाएगा देखो आपका जो पार्लिमेंट सुनिया पार्लिमेंट पार्लिमेंट एलेक्शन पुरे देश का और विधान सबा हमारे परदेश का जो चनोतियां जो चैलेंजिस हमें पार्लिमेंट के लिए हैं वो चैलेंजिस हमेंने स्टेट लेवल पे नहीं हैं स्टेट लेवल पे ये आएं हम आएं कोई फर्क नहीं पड़ता है लेकिन नेशनल लेवल पे ये और हम तो नहीं आ रहे हैं ना वहां कोई तीसरा आ रहा है इसलिए वहाँ हमिकेट हैं, इसलिए हम जो आंतनाग और बारा मुलाया वहाँ की बात करें, हम इसे कोई आए चाही परक नी परता नाहरी लड़ाईने के साथ लड़ाई । अगर एक पेज पर होते तो फिर यह पार्टी में होते हैं इसलिए दो पार्टी है ना तो दो पार्टियों में तो समझोता होता है और वो समझोता अगर 100% हो जाए तो फिर तो एक पार्टी हो गई अगर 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 नहीं है दोनों का बहुत अच्छा है यह वह अपना अपना प्रेजन्स दोनों का बहुत अच्छा है यह वाव समय थैन्स दिन और भी फोन पर नहीं है यह वह अच्छा यह ने मुझे अच्छा जे ने मुझे याद दिला यह कभी पहली दफा नहीं हुआ पहले भी हमेशा पार्लमेंट के लिए तो हमेशा हमेशा होता और असम्मली में भी होता अरे बीजेपी के लिए थोड़ी हम काम कर रहे हैं बीजेपी जो हमें कहते हैं हमारे लिए इकठे हुए है हमारे तो पांच या छे जगह अलाइंस हैं उनका पचास जगह अलाइंस हैं वो क्यों कठे हुए हैं मोदी साब हर वकत करते हैं मेरे को हटाने के लिए कठे हुए हैं अरे अकेले नहीं तो फिर आप पचास पार्टी चालीस की तो गिनी हमने नाम लिए हैं हमेरे तो अभी छ सब्सक्राइब किया कि वह अलाइइंस कर रहे हैं वर्द महुदी साहब मानते ही नहीं है आपने लाज में पूछा कि आप दूसरी स्टेस्स में भी बड़ा दिल नहीं है आपको लगता है कि मैं तक आखरी सांस भी है ना कि तब तक हम लोगो को कोशिश करनी चाहिए कि अंडरस्टांडिंग हो जिससे कि देश बच सके है उसी के लिए हम कोशिश करें वहां भी वहां भी वहां भी वहां भी वहां प्रदानमंद्री का बयान आजा है कि वंशवाद को लेकर जो देश की अजिनका बनस ही नहीं हो तो वो क्या करेगा? अब जनका बनस ही नहीं हो तो वो क्या करेंगा? if an actor his son becomes an actor is that a dynastic thing if a director of a film makes his son director is that a dynastic thing if a doctor makes his son a doctor is that a dynastic thing should have been a dynastic thing if any other law people are. If sations have been an election before race, I have been fractured before, I have studied the rights to the United States and the people come from the first place and can't do that, if it is a gayer and if people don't vote, you can't then vote in the last place. तो ये जो एक शोशा कर दिया है, डिनास्टिक पालिटिक्स ये वो करते हैं जिनके पास और कुछ भी नहीं है, क्या जवाललाल की बेटी इंदरा गांदी ने कम तकलीफे उठाई, इस मुल्क को कहां से कहां पहुंचाया, आज हमारे पास अटम बम है, उसकी महर्मानी है, य अगर आज हमारे स्टेंट है, कि दुनिया के सामने हम खड़े हैं, उसको भूल तो नहीं सकते आप, उसकी कुर्बानिया नहीं भूल सकते, मुल्क के लिए उसने हून दिया, यह भी आपको मनना पड़ेगा, तो उसके बेटे ने, तो क्या आप यह भूल सकते हैं, आप उस रहे उससे कुर्प्त गर्वेंट, मैं आज ही बेजूँगा जब आप प्राइमिस्टर नहीं होगे, तो दुनिया का सब से गौर्प्त और सकेंडिलिस गर्मंट आपकी हुड़े, जिस दिन प्राइमिस्टर नहीं होगी, दुनिया की नमबर वन क्रप्त deshalb, स्केंडिले नह वोगी भारतिय जन्ता पार्टी के अंडर इस गामट और बीजेपी पार्टी विल बीड वे कॉर्प्ट प्रमॉस्ट कॉर्प्ट इन दे वर्ल और वो डिग्री हम हैं बताना नी चाहते हैं चली और कोई सवाल वह सजाद नौन का बाप क्या था वो क्या था वो प्लिटिटर नहीं था जालिए कि इस बाता है कि एक उंगली जब दूशी उठाता है तो सजाद लों से कहिए तीन उंगलिया उनकी तरह भी है